Hello guys, welcome back to the channel. Guys, एक अप्रैल 2024 से income tax return form online कर दिए गए हैं, जिसमें ITR 1, ITR 2, ITR 4 और ऑनलाइन किए गए हैं। अब आप फाइनेंशियल ईयर 23-24 का आईटीआर रिटर्न फाइल कर सकते हैं। गाइज, रिटर्न फाइल करने से पहले आपको ध्यान देना है कि अगर आपका टीडीएस कटा हुआ है और आपका 26 एएस अपडेटेड है तभी आप आपका अपना income tax return file करें, अन्यथा की स्थिति में डाटा मिसमैच हो सकता है और आपको नोटिस आ सकता है। आप अपना income tax return 31 मई 2024 के बाद ही अपना आईटीआर फाइल करें। उस समय जब आप फाइल करते हैं तब आपका डाटा मिसमैच का नोटिस नहीं आता है। तो गाइज, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। सबसे पहले आप गूगल में income tax dot G O V dot in को सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद आप इनकम टैक्स के पोर्टल पे आ जाएंगे। यहाँ से अगर आप नए हैं तो आप यहाँ राइट साइड में देखिए रजिस्टर का ऑप्शन शो हो रहा है। यहाँ पर आप रजिस्टर पर क्लिक करके अपने आप अपने PAN CARD को रजिस्टर कर लेंगे। इसके बाद ही आप income tax return file कर सकते हैं। और अगर आपने ऑलरेडी रजिस्टर किया हुआ है तो आप लॉगिन में जाएंगे। लॉगिन में जाने के बाद यहाँ PAN CARD इंटर करेंगे। PAN CARD इंटर करने के बाद यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ चेक बॉक्स में आप टिक कर देंगे। यहाँ पासवर्ड इंटर करेंगे। गाइज, पासवर्ड इंटर करने के बाद जब आप कंटिन्यू करेंगे तो आप अपने डैशबोर्ड पे आ जाएंगे और डैशबोर्ड इस प्रकार से आपको शो होगा। यहाँ पे आपका डिटेल शो होगा और नीचे गाइज आपको कॉन्टैक्ट डिटेल अपडेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, bank account detail bank account detail update करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से गाइज आप राइट साइड में file your return for the year ended of thirty first March 2024, यानी आप असेसमेंट ईयर 2024-25 का आई टी आर यहाँ से फाइल कर सकते हैं। यहाँ फाइल नाउ पे क्लिक कर देंगे। फाइल नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ से सिलेक्ट असेसमेंट ईयर का ड्रॉप डाउन शो हो जाएगा। यहाँ आप क्लिक करके असेसमेंट ईयर चूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको करंट ईयर का असेसमेंट करंट ईयर का ऑप्शन यहाँ से शो होगा। यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। अब यहाँ से आपको आईटीआर ऑनलाइन फाइल करना है या ऑफलाइन, तो यहाँ हम सिलेक्ट करेंगे ऑनलाइन। ऑनलाइन सिलेक्ट करने के बाद राइट साइड में आपको दिखेगा कंटिन्यू का ऑप्शन। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से अगर आपने कोई आईटीआर इससे पहले फाइल करने का प्रयास किया था और उसको आपने बीच में ही छोड़ दिया तो यहाँ पर सेव ड्राफ्ट पे शो होगा। यहाँ से आप उसे कंटिन्यू कर सकते हैं, रिज्यूम कर सकते हैं। नया कर रहे हैं तो आप यहाँ से स्टार्ट न्यू फाइलिंग पर क्लिक कर देंगे। गाइज, यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेंगे इंडिविजुअल और यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे।
अब गाइज आपको यहाँ पर you need to choose an ITR form to process proceed, यहाँ से गाइज आपको आईटीआर फॉर्म सेलेक्ट कर लेने हैं कि आपको कौन सा आईटीआर फॉर्म फाइल करना है। यहाँ देखिए ITR first, ITR second, ITR 4 और आईटीआर 6। तो गाइज यहाँ से हम आईटीआर फर्स्ट को सिलेक्ट करेंगे। ITR 1 वही लोग फाइल करेंगे जिसका सैलरी से इनकम है और वह इनकम 50 लाख रुपए तक ही है। इस फॉर्म को सहज भी बोलते हैं। गाइज आईटीआर सेकंड अगर आपका इनकम 50 लाख रुपए से ऊपर है और सैलरी इनकम है तब आप आईटीआर सेकंड चूज करेंगे। और गाइज अगर आपका बिजनेस और प्रोफेशनल इनकम है तब जाके आप आईटीआर 4 सिलेक्ट करेंगे। तो गाइज यहाँ पे हम आईटीआर फर्स्ट सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे हम लेट्स स्टार्टेड पे क्लिक कर देंगे। अब गाइज यहाँ पे हम आईटीआर क्यों फाइल कर रहे हैं, तो यहाँ पे गाइज दिया है taxable income more than basic exemption limit. तो गाइज अगर हमारा जो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट दिया गया है यानी 2.5 लाख से ऊपर का इनकम है तब जाके हम इसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से गाइड कंटिन्यू कर देंगे। गाइज यहाँ पर 26 AS और AIS के अकॉर्डिंग डाटा प्रीफिल्ड होके शो होगा, तो यहाँ से हम ओके कर लेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि कई सारे टैब खुल के आ गए हैं। Personal information, gross total income, total deduction, tax paid. तो यहाँ पर सबसे पहले हमें अपना पर्सनल इंफॉर्मेशन इंटर करना है। इसके बाद जैसे ही वन बाय वन हम इंटर करते जाएंगे ये सारे टैब एक्टिव होते चले जाएंगे। तो यहाँ से हम पहले पर्सनल इंफॉर्मेशन पर क्लिक करते हैं।
गाइस क्लिक करने के बाद इस प्रकार से पर्सनल इंफॉर्मेशन का डाटा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका प्रोफाइल रहेगा, आपका नाम, date of birth, Aadhaar number, PAN number, ये सारी जानकारी आपकी यहाँ से प्रीफिल्ड रहेगी। और यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा आपका, आपका एड्रेस रहेगा, आपका ईमेल आईडी। तो इसमें अगर किसी प्रकार की करेक्शन की आवश्यकता है तो आप यहाँ एडिट पे क्लिक करके यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं। और नीचे नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट है तो यहाँ से आप स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं या पब्लिक सेक्टर के एम्प्लॉई हैं, तो आप इसमें से आपका जो भी कंडीशन बन रहा होगा आप उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद नीचे आप चले जाएंगे, नीचे फाइलिंग सेक्शन शो हो रहा है। अब यहाँ पे अगर आप ड्यू डेट से पहले आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, और अगर आप ड्यू डेट के बाद आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। इसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देंगे, जिसे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं नीचे गाइस ड्यू डेट पहले आप गाइस ड्यू डेट के बाद अगर आप गाइस ड्यू डेट के बाद यदि आप अपना आईटीआर फाइल करते हैं, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। यानी ये जिस प्रकार से यहाँ हाईलाइटेड हो रहा है 1391, यहाँ पे हाईलाइटेड होगा 1394, तो यहाँ से आप अपना आईटीआर फाइल करेंगे। अब नीचे आते हैं गाइस, तो लिख रहा है filled in responses to notice. अगर आपको किसी प्रकार का नोटिस इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से आया है तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे देख सकते हैं नोटिस का जो रिसिप्ट नंबर है वह यहाँ पर इंटर करना है और किस डेट में आपने आईटीआर फाइल किया था जिसका नोटिस आपको आया हुआ है वह डेट यहाँ पर आप सिलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद गाइस नीचे आप बढ़ जाएंगे। अब देखिए यहाँ से do you wish to exercise the option under section 115 B A C of opting out of new tax regime. अगर आपको नए टैक्स रिजीम के अकॉर्डिंग अपना आईटीआर फाइल करना है तो यहाँ नो पे क्लिक कर देंगे और ओल्ड टैक्स रिजीम के अकॉर्डिंग अगर आपको अपना आईटीआर फाइल करना है तो यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ एक्स पे क्लिक करने के बाद नीचे आ जाएंगे। गाइज यहाँ पर आपका जो बैंक डिटेल्स हो रहा है तो आपके पास जितने भी बैंक अकाउंट हैं यहाँ ऐड कर लेने हैं और उसमें से कम से कम एक बैंक अकाउंट को वैलिडेट कर लेना है। अगर आप वैलिडेट नहीं करते हैं तो उस कंडीशन में अगर कोई रिफंड आपका बनता है तो रिफंड आपके अकाउंट में क्रेडिट नहीं होगा। इसलिए आपको आवश्यकता है कि आप अपने अकाउंट को वैलिडेट ज़रूर कर लें। अब आप नीचे आ जाइए। नीचे आने के बाद यहाँ से कंफर्म कर दीजिए। कंफर्म करने के बाद आप देख सकते हैं पहला टैब कंफर्म हो गया है और यहाँ पे देखिए कंफर्म लिख दिया है और इसके साथ साथ नीचे वाला जो ग्रॉस टोटल इनकम का टैब है ये एक्टिव हो गया है। अब यहाँ पर हम अपना डाटा एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ अब गाइज वहाँ क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर gross total income salary exemption, यहाँ पर हमें यस या नो पर क्लिक करना है। गाइज यहाँ पूछा जा रहा है आपका अगर ट्रेवल टूर का एक्सपेंडिचर है और उस पर आपको एग्जेम्पशन मिलता है तो आपको यहाँ पर यस कर लेना है। तो मेरे केस में ऐसा नहीं है तो यहाँ पे हम नो करेंगे। अब नीचे गाइज चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस अगर आपका मिलता है तो यहाँ पर यस करना है, अन्यथा की स्थिति में आपको यहाँ पर नो कर देना है। अब यहाँ पर आप हाउस रेंट अलाउंस के लिए एलिजिबल हैं, यानी मकान किराया भत्ता के लिए एलिजिबल हैं, तो यहाँ से आपको यस करना है। यस करने के बाद आपका जो एग्जेम्पशन है कि आपको कितना एग्जेम्पशन मिलता है एच आर ए में, वह अमाउंट यहाँ पर इंटर कर देना है। तो यदि गाइज आप अपने फॉर्म 16 के अकॉर्डिंग आईटीआर फाइल कर रहे हैं, आपको फॉर्म 16 आपके एम्प्लॉयर ने दिया हुआ है, तो उस पर आपका कितना एच आर ए मिल रहा है वह एच आर ए मेंशन रहता है, तो वही अमाउंट यहाँ पर लिख देना है।
तो मैं आपको एवरेज में एक अमाउंट लिख दे रहा हूँ। अब यहाँ से आप आ जाएंगे नीचे। नीचे आने के बाद लीव ट्रैवल अलाउंस दिया गया है, तो अगर आपका लीव ट्रैवल अलाउंस मिलता है तो यहाँ पे यस करेंगे, अन्यथा इसको नो करेंगे। आगे बढ़ेंगे, अगर कोई other are you eligible to claim any other exemption from salary income, अगर आपका सैलरी इनकम से कोई अदर एग्जेम्पशन मिल रहा है गाइस, अलाउंस मिल रहा है, तो आप यहाँ पर यस करेंगे, अन्यथा की स्थिति में इसको नो कर देंगे। अब नो करने के बाद यहाँ से हम कर देंगे कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद गाइस इस प्रकार से यह डाटा यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब जो हमने अलाउंस डाला है, हाउस रेंट अलाउंस, यहाँ देखिए सोलह हज़ार रुपये हमारे ग्रास इनकम से माइनस हो गया है। माइनस होने के बाद यहाँ देख सकते हैं कि स्टैंडर्ड डिडक्शन जो पचास हज़ार रुपये मिलते हैं वो यहाँ पर माइनस हुआ है। टोटल सोलह हज़ार रुपये प्लस पचास हज़ार रुपये दोनों माइनस होने के बाद जो ग्रास इनकम बन रहा था वह पाँच लाख छिहत्तर हज़ार आठ सौ छः रुपये थे। उसमें से दोनों माइनस करने के बाद पाँच लाख दस हज़ार आठ सौ छः रुपये यही बचते हैं। ये हमारा टोटल इनकम हुआ। इसके नीचे आएंगे तो यहाँ पर पूछ रहा है कि income from house property. Guys यदि आपने होम लोन लिया हुआ है और उस घर को आपने किराए पर दे रखा है तो वह किराया जो आ रहा है वह आपका हाउस प्रॉपर्टी से इनकम हुआ, तो उस इनकम को यहाँ पर ऐड करना है। तो यहाँ पर हम ऐड पर क्लिक कर देंगे। ऐड करने के बाद यहाँ आ गया है ऐड हाउस प्रॉपर्टी। तो अगर आपने सेल्फ ऑक्यूपाइड किया है, यानी घर को आप खुद इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ सेल्फ ऑक्यूपाइड को क्लिक करेंगे। अगर आपने रेंट पे दे रखा है तो यहाँ let out पर क्लिक कर देंगे। तो let out पर क्लिक करने के बाद गाइस अब आपको कितना रेंट प्राप्त हो रहा है उस घर से, तो वह यहाँ पर इंटर करना है। और अगर आपने लोन ले रखा है और घर का इस्तेमाल स्वयं कर रहे हैं तो यहाँ सेल्फ ऑक्यूपाइड पर क्लिक करके आप कितना बैंक को एक वित्तीय वर्ष में इंटरेस्ट दे रहे हैं उस लोन के अकॉर्डिंग, तो वह यहाँ पर डाल देना है। यहाँ ऐड करने के बाद आप नीचे यहाँ ऐड करके आगे बढ़ जाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि मैंने कोई amount income from house property में नहीं डाला है, तो यहाँ जीरो जीरो शो हो रहा है। अब नीचे मैं आगे बढ़ जाऊंगा। अगर आपके केस में होम लोन है तो यहाँ पे ज़रूर इंटर करें, उससे आपका जो टोटल इनकम है, जो टैक्स बन रहा है, वो कम हो जाएगा। अब नीचे आने के बाद गाइस यहाँ से हम कंफर्म कर देंगे। अब जैसे ही हमने कंफर्म कर दिया, आप देख सकते हैं दूसरा टैब भी कंफर्म हो गया है और इसी के साथ साथ तीसरा टैब एक्टिवेट हो गया है। यहाँ टोटल डिडक्शन हमको डालना है कि हमने एट्टी सी के अकॉर्डिंग, एट्टी डी के अकॉर्डिंग या कोई अलग से अगर इन्वेस्टमेंट किए हैं।
तो वह अमाउंट यहाँ पर आपको दिखाने हैं। अब दिखा रहा है कि are you eligible to claim any deduction for donation, क्या आपने कोई डोनेशन की दान दिया है? अगर आपने दान दिया है तो यहाँ पर यस करेंगे, नहीं किया है तो यहाँ पे नो कर देंगे। और फिर यहाँ पर दे रहा है are you eligible to claim any deduction under under eighty G G C for contribution made to political party, क्या आपने किसी राजनीतिक पार्टी को एट्टी जी जी सी के तहत डोनेशन दिया है? नहीं दिया है तो यहाँ पे नो करेंगे। अब यहाँ से अगर पर्सनल डिसेबिलिटी है, दिव्यांगता है, तो यहाँ यस करेंगे, अन्यथा यहाँ पे नो कर देंगे। और यहाँ से guys eighty D D D for person, person with disability, ये कंडीशन अगर आप पर लागू होता है तो यहाँ से यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे। अगर आप ग्रामीण विकास या वैज्ञानिक शोध के लिए किसी प्रकार का दान दिया है तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं तो यहाँ से नो कर देंगे। रहा है कि अगर आप एट्टी जी जी के अंतर्गत किसी डिडक्शन को क्लेम करने के लिए एलिजिबल हैं तो यहाँ पर यस कर देंगे, अन्यथा यहाँ पर नो कर देंगे। नो करने के बाद अब नीचे आ जाएंगे, एट्टी सी के अकॉर्डिंग आपने कोई इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो यहाँ पे आप यस करेंगे। गाइज एट्टी सी के अकॉर्डिंग आपको डेढ़ लाख रुपए तक का छूट मिलता है, तो यहाँ पर डेढ़ लाख रुपए मैं इंटर कर दूंगा। अब डेढ़ लाख इंटर करने के बाद आप नीचे आ जाएं, अगर आपका एनपीएस डिडक्ट होता है तो आपको यहाँ से यस कर देना है, नहीं होता है यहाँ नो कर देना है। अगर होता है तो यहाँ पर यस करना है, वह अमाउंट यहाँ पे डाल देना है। मान लीजिए एनपीएस मेरा डिडक्ट हो रहा है तो मैं यहाँ पर डाल दूंगा बहत्तर हज़ार रुपये, तो मैं बहत्तर हज़ार यहाँ पर इंटर कर दिया। अब नीचे आ जाएंगे एट्टी सेक्शन एट्टी डी, यानी आपने कोई मेडिकल इंश्योरेंस लिया हुआ है, उसका प्रीमियम दे रहे हैं, या फिर मेडिकल एक्सपेंडिचर आपने किया हुआ है, यानी इलाज पे खर्चा किया हुआ है, तो यहाँ पर यस करेंगे। यस करने के बाद आपको आगे एट्टी डी का टैब ओपन होके आएगा, वहाँ पे आपको एट्टी डी में जो भी आपने इन्वेस्टमेंट किए, खर्चे किए हैं, वो यहाँ पर इंटर करना है। अब नीचे आप आ जाएंगे, यहाँ दे रहा है सेक्शन एट्टी ई, यानी अगर आपने एजुकेशन लोन लिया हुआ है, तो एजुकेशन लोन में के तहत आपने जो इंटरेस्ट पे किया है वह इंटरेस्ट यहाँ से यस करके आप इंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है तो नो कर दूंगा मैं। अब नीचे आएंगे गाइज कि अगर आपका बचत खाता खुला हुआ है और उस बचत खाते में मान लीजिए आपने कोई अमाउंट रखा हुआ है और उसका इंटरेस्ट आया हुआ है तो वो भी टैक्सेबल होता है, लेकिन दस हज़ार रुपये तक का एट्टी टी टी ए के तहत वह छूट मिल जाता है। इसलिए आप यहाँ पर यस करके वह अमाउंट इंटर कर देंगे, नहीं है तो यहाँ पे नो कर देंगे। और इसमें अगर कोई और डिडक्शन आपका बनता है तो यहाँ यस करेंगे और नीचे वो सारे उन सारे डिडक्शन का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप इंटर कर सकते हैं। अगर नहीं बनता है तो यहाँ से नो कर देंगे। अब इसके बाद यहाँ से गाइस कंटिन्यू कर देंगे। तो एस टी सी में एक लाख पचास हज़ार रुपये हमने इंटर किए थे, तो वो एक लाख पचास हज़ार रुपये यहाँ शो हो रहे हैं। और एट्टी डी का हमने यस किया था, तो एट्टी डी के लिए यहाँ से एडिट करने का ऑप्शन मिल जा रहा है।
यह पूछा जा रहा है गाइज कि क्या आप सीनियर सिटीजन हैं। अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो यहाँ पर यस करेंगे, नहीं है तो यहाँ पर नो कर देंगे। नो करने के बाद अब यहाँ से देखिए हेल्थ इंश्योरेंस, मान लीजिए आपका कोई हेल्थ इंश्योरेंस है जिसका आपने प्रीमियम दस हज़ार रुपये दिया है तो दस हज़ार रुपये यहाँ पर इंटर कर देंगे। और अगर आपने कोई चेकअप करवाया है अपने बॉडी का तो यहाँ पर आपको इंटर कर देना। मान लीजिए एक हज़ार रुपये का हमने चेकअप करवाया है तो एक हज़ार रुपये इंटर कर दिया। अब नीचे आ जाइए, नीचे यहाँ पूछा जा रहा है क्या आपके माता पिता में सीनियर सिटीजन है, तो अगर हाँ तो यहाँ से आप यस करेंगे। यस करने के बाद गाइस नीचे आपने क्या हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है उनके लिए, तो अगर ले रखा है और कितना प्रीमियम दे रहे हैं तो यहाँ पे आप प्रीमियम इंटर कर देंगे। अगर उनका हेल्थ चेकअप करवाया है तो ये वह इंटर करेंगे, और आपने अगर उनका इलाज करवाया है तो इलाज का जितना खर्चा आया है यहाँ पर इंटर कर देंगे। इंटर करने के बाद हम यहाँ से सेव कर देंगे। अब गाइस सेव करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमने 80 सी में डेढ़ लाख रुपए इंटर किए थे और 80 डी में ग्यारह हज़ार इंटर किए हैं और 80 सी सी डी टू में हमने बहत्तर हज़ार रुपये इंटर किए थे। तो वो सारे डिडक्शन हमारे ऐड होके यहाँ नीचे आप देख सकते हैं दो लाख तैंतीस हज़ार रुपये आ रहे हैं, यानी जो हमारे सारे डिडक्शन बन रहे हैं दो लाख तैंतीस हज़ार रुपये बन रहे हैं। अब ये दो लाख तैंतीस हज़ार रुपये हमारे ग्रास टोटल इनकम से माइनस हो जाएंगे। यहाँ आप देखिए कंफर्म कर देंगे। अब गाइज कंफर्म करने के बाद नीचे आप आ जाएंगे। ये देखिए अब तीसरा टैब भी कंफर्म हो चुका है। अब चौथा टैब ओपन हो गया है टैक्स पेड का, यानी हमारा अगर कोई टीडीएस कटा हुआ है, हमने एडवांस कोई टैक्स पे किया है तो यह अमाउंट यहाँ पर शो होगा। तो मेरे केस में कोई एडवांस टैक्स नहीं कटा हुआ है इसलिए यहाँ पर जीरो शो हो रहा है। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। गाइस क्लिक करने के बाद अब आप नीचे देख सकते हैं किस सोर्स से टैक्स कटा हुआ है वह अमाउंट यहाँ पे शो करता, लेकिन मेरे केस में कोई टैक्स नहीं कटा हुआ इसलिए कोई भी अमाउंट यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ से हम कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद गाइस ये हमारा अगला टैब भी कंफर्म हो गया है, कंप्लीट हो गया है। अब नीचे टोटल टैक्स लायबिलिटी यानी हमारा जो ग्रास टोटल इनकम बन रहा था उस पर हमारा टैक्स लायबिलिटी कितनी बन रही है वह इस वाले टैब में शो होगा। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। अब गाइज यहाँ से आप देख सकते हैं वेरीफाई और टैक्स लायबिलिटीज़ डिटेल्स। तो हमारा जो टोटल इनकम बन रहा था गाइज, ग्रास टोटल इनकम पाँच लाख दस हज़ार आठ सौ छः रुपये है। अब जो टोटल डिडक्शन हमारा हुआ है यानी हमारा एट्टी सी के अकॉर्डिंग, एट्टी डी के अकॉर्डिंग और एट्टी डी डी टू के अकॉर्डिंग जो हमारा डिडक्शन बन रहा था वो दो लाख तैंतीस हज़ार रुपये है। तो ये पाँच लाख दस हज़ार आठ सौ छः रुपये में से दो लाख तैंतीस हज़ार माइनस हो गए। अब माइनस होने के बाद जो टोटल इनकम आ रहा है गाइस वह दो लाख सतहत्तर हज़ार आठ सौ दस रुपये है। अब दो लाख सतहत्तर हज़ार आठ सौ दस रुपये में टैक्स का कैलकुलेशन हुआ है। इस टैक्स का कैलकुलेशन होने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं कैलकुलेशन यहाँ क्लिक करने के बाद शो हो जाएगा कि पाँच परसेंट कितना है ढाई लाख के ऊपर। तो यानी ढाई लाख के ऊपर हमारा जो अमाउंट बन रहा था सत्ताईस हज़ार आठ सौ दस रुपये, तो सत्ताईस हज़ार आठ सौ दस रुपये पे गाइज तेरह सौ इक्यानवे रुपये ये टैक्स बन रहे थे। यहाँ आप देख सकते हैं रिबेट अंडर सेक्शन 87 ए के तहत हमें तेरह सौ इक्यानवे रुपये का छूट मिल गया, तो हमारा टैक्स हो गया जीरो। गाइज आपको पता है कि अगर हमारा पाँच लाख या पाँच लाख से कम टोटल इनकम आता है तो हमें रिबेट अंडर सेक्शन 87 ए के अकॉर्डिंग बारह हज़ार पाँच सौ रुपये या जो आपका टैक्स बन रहा हो उतना छूट मिल जाता है, जिससे हमारा टैक्स जीरो हो जाता है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे टैक्स हमारा जीरो हो चुका है। अब नीचे आएंगे रिलीफ अंडर सेक्शन 89। तो अगर आपका मान लीजिए कोई बकाया एरियर है और वह आपके इस वित्तीय वर्ष में आ गया है जिससे आपका टैक्स ज़्यादा बन रहा है, तो आप यहाँ पर टेन ई फॉर्म को फिल करके यहाँ रिलीफ अंडर सेक्शन 89 के तहत उसका टैक्स में छूट ले सकते हैं। अब नीचे आ जाएंगे गाइस, तो हम यहाँ से कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद अब सबसे नीचे आएंगे तो प्रोसीड का ऑप्शन शो हो रहा है, यहाँ प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर हमारा कोई टैक्स बन रहा होता तो यहाँ पर अमाउंट शो करता है, यहाँ से हमको टैक्स पेमेंट करने का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ से गाइज हम उसे प्रिंट भी कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ से आपके टैक्स का डिटेल शो हो रहा है। अब नीचे हम सब चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद प्रीव्यू रिटर्न पर क्लिक कर देंगे। प्रीव्यू रिटर्न पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हम टिक करेंगे। टिक करने के बाद यहाँ हमारा डिटेल आ जाएगा। यहाँ से प्रोसीड टू प्रीव्यू कर, कर देंगे। अब गाइज यहाँ हमने जो फॉर्म भरा है आईटीआर का वो सारा डिटेल यहाँ से शो होगा। हमने क्या-क्या इंटर किया था, कितना अमाउंट इंटर किया था, वो सब यहाँ पर शो हो रहा है गाइज। अब यहाँ से आप पूरा अपना डिटेल चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद नीचे चले जाएंगे, यहाँ प्रोसीड टू वैलिडेशन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ देखिए हमने जो आईटीआर फाइल किया है वो बिल्कुल सही किया है, किसी प्रकार से उसमें त्रुटि नहीं है, इसलिए वैलिडेशन हमारा सक्सेसफुल हो गया। अब यहाँ से हमें प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पर क्लिक कर देना है। अब गाइज वेरिफिकेशन पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, e verify now, e verify later, verify via I T R V. तो इसमें से अगर आप तुरंत अपना आईटीआर वेरीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, यानी जो आपके आधार से रजिस्टर्ड हुआ है, उस पर एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ इंटर करना पड़ेगा। इंटर करने के बाद आपका रिटर्न वेरीफाई हो जाएगा। अगर आप बाद में करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आपका आईटीआर यहाँ से सबमिट हो जाएगा। लेकिन गाइज इसे आपको तीस दिन के अंदर ही वेरीफाई करना रहेगा।
तीसरे ऑप्शन पे आते हैं गाइस, तो अगर आप आईटीआर की कॉपी निकाल के बंगलुरु यहाँ से पोस्ट करते हैं 30 दिन के अंदर, तो आपको इस तीसरे ऑप्शन को सिलेक्ट करना चाहिए। नहीं तो सबसे बेहतर जो होता है वह ई वेरीफाई नाव पे होता है। आपका आधार मोबाइल नंबर से रजिस्टर है तो आप सीधे यहाँ से क्लिक करके अपना आईटीआर वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ क्लिक कर दूंगा, आगे बढ़ जाऊंगा। अब इसमें देखिए ऑप्शन आ रहे हैं कि would you like to verify using OTP on mobile number register with Aadhaar, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको और भी ऑप्शन बता दूं नीचे, देखिए through net banking, through bank account, through demat account. इसमें से अगर आपका कोई भी अकाउंट है, यानी आपका नेट बैंकिंग चलता है, तो आप नेट बैंकिंग से भी अपना ई वेरीफाई कर सकते हैं आईटीआर को, और यहाँ से <clears throat> बैंक अकाउंट से भी कर सकते हैं, और यहाँ से डीमेट अकाउंट से भी कर सकते हैं। अब यहाँ हम चले जाएंगे नीचे, यहाँ कर देंगे कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे शो हो रहा है चेक बॉक्स में कि I agree to validate my Aadhaar detail, यहाँ पर क्लिक कर देंगे गाइस। क्लिक करने के बाद यहाँ से जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही जनरेट ओटीपी मैंने क्लिक कर दिया, अब देखिए गाइस ओटीपी 6 डिजिट का मेरे मोबाइल नंबर पे आ गया। यहाँ इंटर कर देंगे ओटीपी, और ओटीपी करने के बाद यहाँ वैलिडेट का ऑप्शन शो हो रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो हमारा आधार सबमिट होने के साथ साथ वेरीफाई हो जाएगा और यह 3 से 4 दिन में प्रोसेस हो जाएगा। चूँकि गाइज मुझे अभी आईटीआर को फाइल नहीं करना है, मैं केवल आपको ये बताने के लिए वीडियो बनाया हूँ, इसलिए मैं यहाँ से अभी अपना आईटीआर वेरीफाई नहीं करूँगा। और आईटीआर सही टाइम जो होता है फाइल करने का वह मई के बाद ही होता है गाइस, तो अपना आईटीआर मई के बाद ही फाइल करें ताकि किसी प्रकार का मिसमैच का नोटिस ना आए। गाइस वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करिएगा और वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में। Thank you for watching.